हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel HSE Tips में स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं Lifting activity के बारे में। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे Lifting activity क्या है। देन आफ्टर हम आपसे बात करेंगे Types of lifting के बारे में कि लिफ्टिंग कितने प्रकार के होते हैं। तो आइए वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं व्हाट इज लिफ्टिंग। लिफ्टिंग क्या है? Lifting is a process of moving or bringing something from a lower level to a higher one. Lifting किसी वस्तु को लोअर लेवल से हाई लेवल पर ले जाने या लाने की एक प्रक्रिया है। अब हम बात करेंगे Types of lifting के बारे में। तो देखिए लिफ्टिंग थ्री टाइप्स के होते हैं, simple lifting, heavy lifting and critical lifting. Simple lifting हम उस लिफ्टिंग को कहते हैं जिसमें कि जो हमारा मटेरियल होता है, जो हम लोड को उठाने वाले हैं, उसका जो वेट होता है ट्वेंटी टन से नीचे होता है, इसको Simple lifting में कंसाइडर किया जाता है। Heavy lifting की बात करें तो जो हमारा मटेरियल होता है यानी कि जो हमारा लोड होता है उसका जो वेट होता है ट्वेंटी टन से ऊपर होता है, तो इसको हैवी लिफ्ट में कंसाइडर किया जाता है। अब हम बात करते हैं Critical lifting के। तो देखिए जो Critical lifting होता है इसमें बहुत सारे ऐसे सिचुएशन को कंसाइडर किया जाता है जो कि हाईली रिस्क को क्रिएट करते हैं। तो आइए अब हम कुछ एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं और समझते हैं कि Critical lifting किसको कहते हैं। When the load is above 80% of the crane capacity is known as critical lifting. जब हमारा जो मटेरियल होता है, जो लोड होता है जिसको हम उठाने वाले हैं, उसका जो वेट होता है अगर 80% जो क्रेन की कैपेसिटी है उसका 80% से अगर ज़्यादा है तो इसको Critical lifting में कंसाइडर किया जाता है। Lifting over underground facility is also called critical lifting. अगर हम किसी अंडरग्राउंड फैसिलिटीज के ऊपर काम कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए नीचे में कोई सीवेज लाइन है, कोई वाटर लाइन है, या फिर कोई प्रेशराइज्ड इक्विपमेंट है, या फिर कोई भी यूटिलिटी अगर लाइन्स हैं, उसके ऊपर में यदि हम कार्य कर रहे हैं अपने क्रेन को पार्किंग करते हुए, तो ऐसे सिचुएशन को भी Critical lifting कहा जाता है। Lifting near overhead electrical line is also known as critical lifting. यदि अगर कहीं पे भी ओवरहेड इलेक्ट्रिकल लाइन जा रहे हैं और हम उसके आसपास में कार्य कर रहे हैं तो इसको भी Critical lifting में कंसाइडर किया जाता है। Tandem lifting is also consider as a critical lifting. जो टैंडम लिफ्टिंग होता है, टैंडम लिफ्टिंग यानी कि इसमें क्या होता है कि किसी एक ऑब्जेक्ट को, किसी एक मटेरियल को उठाने के लिए दो क्रेन का यूज किया जाता है। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, इस प्रकार के लिफ्टिंग को टैंडम लिफ्टिंग करते हैं और यह भी Critical lifting में कंसाइडर किया जाता है। तो ये सारे सिचुएशन Critical lifting में आते हैं, यानी कि जब भी हम Lifting activity को कर रहे हैं अगर वह ज़्यादा हाई रिस्क को क्रिएट कर रहा है तो उसको हम Critical lifting करते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा आज का टॉपिक यहाँ पे समाप्त हुआ। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।